Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी के अच्छे होंगे। आज हम लोग क्लास ट्वेल्व से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक का डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि इंग्लिश इलेक्टिव सब्जेक्ट से रिलेटेड है। PROJECT RAIL का जो आप लोगों का 19 अक्टूबर को एग्जामिनेशन हुआ था, उसी से रिलेटेड एमसीक्यूज़ के क्वेश्चंस का डिस्कशन और उसके आंसर्स विथ एक्सप्लेनेशन का प्रैक्टिस हम लोग आज करने वाले हैं। ठीक है, सो लर्नर्स हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है। So let's start the session. Okay, question number one. ठीक है, each question carries two mark, दो मार्क के क्वेश्चन है, दस question you have, you have to attempt ten questions. Okay, and each question carries two mark. Question number one, how many times is the Mahabharata longer than the Iliad and Odyssey put together? बोल रहा है कि महाभारता कितने गुना लॉन्गर यानी बड़ा है इलियाड और ओडिसी से। ठीक है, देखिएगा ये जो इलियाड और ओडिसी की हम लोग चर्चा कर रहे हैं ये इपिक है, महाकाव्य जिसको बोलते हैं, और हमारा महाभारत भी एक महाकाव्य है। ठीक है, और ये होम, होमर के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, होमर के द्वारा इलियाड और ओडिसी लिखा गया था। ठीक है, तो बोल रहा है कि महाभारत कितना लंबा है then the Iliad and Odyssey put together, यानी दोनों को एक साथ मिलाया जाए, यानी आपका ओडिसी को और इलियाड को, ये दोनों को एक साथ मिलाया जाए और दोनों को मिलाने के बाद भी जो है हम लोग का महाभारत लंबा है, तो वह कितना लंबा है। ठीक है, हाउ मेनी टाइम्स, ठीक है, five, five times, nine times, seven times, two times. तो देखिएगा इसमें काफ़ी कंट्रोवर्सी है, काफ़ी सारे क्रिटिक्स के अनुसार या एडुकेशनिस्ट के अनुसार कोई उसे सेवन टाइम्स मानता है, कोई एट टाइम्स, कोई नाइन टाइम्स, कोई टेन टाइम्स। ठीक है, अपनी अपनी मान्यता है। और मैं आपको बता देना चाहूँगा कि इसमें जो है आप लोगों का महाभारता में आपके लगभग वन लाख स्टेंजाज हैं। ठीक है, एक लाख के अधिक, एक लाख के आसपास स्टेंजाज हैं। और साथ ही साथ ये जो आप लोगों ने क्रिश्चियन धर्म का बाइबल के बारे में सुना होगा, इससे हम लोगों का महाभारत पंद्रह गुना बड़ा है। ठीक है, तो ये सारी काफ़ी इंटरेस्टिंग जानकारी। तो खैर हमें तो कुछ एक आंसर सेलेक्ट करना ही पड़ेगा, तो इसका अप्रोप्रिएट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेवन। ठीक है, how many times is the Mahabharata longer than the Iliad and Odyssey put together, that is seven times लंबा है वो इलियाड और ओडिसी से। Second, who translated the Gita into English. ठीक है, गीता का ट्रांसलेशन इंग्लिश में किसने किया? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रिस्टोफर इसरवुड। ठीक है, इन्होंने ही गीता का ट्रांसलेशन इंग्लिश में किया। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन में यदि थोड़ा सा घुमा देता, ठीक है, कि आपको बोलता कि who translated the Gita into English first, यानी सबसे पहले इंग्लिश में गीता का ट्रांसलेशन किसने किया, तो फिर आप लोगों का आंसर जो है वो चेंज हो जाता। तो फिर क्या होता आप लोगों का, सर चार्ल्स विल्किंस। ठीक है, सर चार्ल्स विल्किंस, ठीक है, इनके द्वारा जो है आप लोगों का 1830 में जो है इसका ट्रांसलेशन किया गया था। तो इस तरह से फर्स्ट ट्रांसलेशन यदि पूछा जाता तो सर चार्ल्स विल्किंस 1830 होता, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये ऑप्शन में भी हम लोग का नहीं है, आप लोग की जानकारी के लिए मैं ये बता दिया, ठीक है। लेकिन यहाँ हमें चैप्टर के अनुसार सेलेक्ट करना है अपना आंसर। तो चैप्टर के अनुसार हम लोग का अप्रोप्रिएट आंसर होगा क्रिस्टोफर इशरवुड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है, who instigated Yudhishthir to fight the battle, ठीक है। इंस्टिगेट that means क्या, उकसाना, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं उकसाना, ठीक है। कौन युधिष्ठिर को उकसाया जो है बैटल के लिए, युद्ध के लिए, बैटल मीन्स युद्ध, ठीक है, युद्ध के लिए कौन उकसाया, ठीक है। तो अर्जुन, कृष्ण, द्रौपदी या भीम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का द्रौपदी, ऑप्शन नंबर सी। इन्होंने ही उकसाया युधिष्ठिर को फाइट करने के लिए। Next, which words in the poem the poem by Blake depict emotions, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा ब्लैक लिखा हुआ है, कलर ब्लैक, लेकिन ये एक्चुअल स्पेलिंग होगा ब्लेक, ठीक है। पोएम्स बाय ब्लेक जो पोइट्री है, द डिवाइन इमेज और द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट, ये दो पोइट्रीज आप लोगों को पढ़नी है ट्वेल्व इलेक्टिव में। तो इसके अनुसार which word in the poem the poem by Blake depict emotion, तो इमोशन को डिपिक्ट करता है, तो इसका राइट आंसर आप लोगों का हो जाएगा क्रुएलिटी, डिसीट माने होता है धोखा देना, छलकपट, पिटी, दया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी वाला, बोथ ए एंड सी, यानी क्रुएल्टी भी होगा और पिटी भी होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो गया आप लोगों का D. Next question number five, if we do not make somebody poor what will not be left. If we did not make somebody poor, यदि हम लोग किसी को पुअर नहीं बनाएंगे, गरीब नहीं बनाएंगे, what will not be left, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पिटी, ठीक है, दया। Then six, who is the author of the story a wedding in Brownsville, ठीक है। वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, जो नॉन फिक्शन है, ए वेडिंग इन ब्राउन्सविले, इसके ऑथर कौन है? तो right answer Isaac Bashevis Singer, ठीक है। Next question number seven, why did doctor Margolin not want to attend the wedding at Brownsville, ठीक है। डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन जो थे वो ब्राउन्सविले में जो वेडिंग सेरेमनी थी वहाँ उसको वो क्यों अटेंड नहीं करना चाहते थे, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का option number C, because Jewish laws and customs were completely distorted, क्योंकि इनके अनुसार जो है जो यहूदी धर्म है, जूइश मतलब क्या, यहूदी धर्म, ठीक है। तो यहूदी धर्म के जो नियम कानून रीति रिवाज वगैरह हैं ये मतलब पतन की ओर हैं, खराब होते जा रहे हैं। चारों ओर देखोगे मांस मदिरा, फिर डांस नाच गान मने इस प्रकार की ये चल रहा है। तो ये उनके अनुसार मतलब क्या, जूइश कल्चर एकदम बर्बाद हो रहा है, तो ठीक है। इसीलिए वो ये, ये जो वेडिंग था ये जूइश कल्चर का ही था, इसलिए वो ब्राउन्सविले में उस वेडिंग में शामिल होना नहीं चाहते थे, हालांकि वो गए थे।
Eight, what kind of help did doctor Solomon Margolin provide to the Jewish patients? ठीक है, डॉक्टर सोलोमन मार्गुलिन पेशे से एक डॉक्टर थे, ठीक है, बहुत ही उदार और अच्छे ये डॉक्टर थे और काफ़ी अपने जो जूइश लोग थे उनके लिए ये हेल्पफुल रहते थे, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड पूछ रहा है कि वो क्या-क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करते थे अपने जूइश पेशेंट्स लोगों को, ठीक है। जैसे ऑप्शन नंबर ए क्या बोलता है, treated rabies refugees and Jewish writers without charge. उन लोग को कभी-कभी फ्री में या बिना फीस का या कम फीस में वो इलाज करते थे, सही बात है। सप्लाइड मेडिसिन टू देम, उन्हें मेडिसिन सप्लाई वगैरह करते थे, सही है। प्रोवाइडेड हॉस्पिटल्स बेड्स, ठीक है, देखो आप लोग भी देखते होंगे किसी को आप लोगों को एडमिट कराना है हॉस्पिटल में तो बहुत मारा मारी होता है, ठीक है, सोर्स पर भी लाओ पैसा दो, इस तरह से, तो वो हॉस्पिटल में बेड वगैरह प्रदान करते थे, ठीक है, फ्री में। तो ये सारा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सभी सही है, ठीक है। Next nine, who wrote the drama Chandalika. Drama जो है चंडालिका, ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसके राइटर हैं Rabindranath Tagore. Okay, next, who is Chandalika in play Chandalika. Play जो आपने पढ़ा चंडालिका, रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा जो लिखा गया है, इसमें चंडालिका कौन है? चंडालिका माँ है कोई, ठीक है, या प्रकृति है, या प्रकृति की बहन है, या इस प्ले में मेंशन नहीं किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का कौन, खुद प्रकृति, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी प्रकृति ही जो है आप लोगों का क्या है, चंडालिका है, ठीक है। चंडालिन फैमिली जो हम लोग चंडाल बोलते हैं, दाह संस्कार वगैरह जो करते हैं जो परिवार, ठीक है, तो वो जिसको हम लोग अनटचेबल मानते हैं, छुआछूत वाला, ठीक है, तो ये चंडालिका कौन है, तो ये चंडालिका प्रकृति है हमारी, ठीक है। सो लर्नर्स, ये थे टेन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। फ्यूचर में हम लोग इसके जो शॉर्ट या और लॉन्ग क्वेश्चंस थे दो तीन पाँच नंबर के, उनका भी डिस्कशन करेंगे हमारे चैनल में, वीडियोस में। इसी तरह से बने रहिएगा। For the next video please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like share subscribe our channel. Thank you.